ओशो देख लेक्चर अंच इक कथा में सुनी है इकत दुर्गम ते उच्चे परवत ते परमातमादा सुनेरी मंदर सी उदा पुजारी बुढ़ा हो गया सी उन्हें अलान कीता सी के मनुख जाती विच जो सब्तो वद ताकतवर होएगा उही नमे पुजारी दी जगा नियुक तो हो सकेगा एस रुत्बे तो वड़ा होर कोई सु बाग नहीं सी मिथी, मिथीनू ताकतवर उमीद्वारा ने परबदी चड़ाय शुरू कीती जड़ा सब्तो पहलां परबद सिखरती स्थित मंदर्च पहुंच जाएगा निश्चे युँ सब्तो वद बलवान सिद्ध हो जाएगा चड़ाई, चड़नी शुरू करन लगया हरेक विमीद्वार ने अपने बाल दे सूचक वज्जों इक-एक पत्थर अपने मुड़े ते चुक रख्या सी, जड़ा जिन्ना अपने आपनू बालशाली समिदा सी, उनियों नई वड़ा पत्थर अपने मुड़े ते चुक रख्या सी कई मीने आदी आतकठन चड़ाई सी, कई आदी जानवी चली जानदा खतरा सी शैदे से लिया कर्शन वी सी ते चनोती वी सी, सेंकडे लोका पो अपनी किस्मते पुर्शार्थ दी पर्क करन लई निकल पहे सन। जिवें जिवें दिन बीत दे गए अनिका अरोही पच्छड दे गए, कुछ खाई खड़ें चापो अपने पत्थर नो चुकी, संसार तो कूच कार गए, फिर वी थक्के हारे हुटे जड़े बाकी रह गए और दबाई ना जा सकन वाली लालसा दिनाल वद्दे जा रहे सन। जिड़े डिग पेंदे सानोना देस बंद वे चड़ाई करन वालयान। विचार करन दा ना समासी ना सुहूलत। पर एक दिन सारी चड़न वालयाने हरानी नल वेख्या, कि जो व्यक्ती सब तो पिछे रह गया सी, उतेजी नल सब तो अग्गे निकल जा रहे। उधे पूरता देखके हसन लगे, क्योंकि अपने मर्दाव चेन तो रहत व्यक्ती दे परबत सिखर ते पॉंचर ना मकसद की हो सकता है। फिर जाद मिहिन्या दी कश्टा नल पूरी किती चड़ाई तो बाद, भाली भाली सारी चड़न वाले पर मातमां दे मंदर तक पॉंच ग असी नवा पुजारी बना देता गया। पर ये तो पहला कि वे इस अन्यादी शिकायत कर दे पुराने पुजारी ने उना सारे आंदा स्वागत कर दे हुए क्या। पर मातमा दे मंदर च परवेश्त अधिकार, अधिकारी सिर्फ हो ही है, जिड़ा अपने हंकार तो मुक्त तो हो गया हो एक। एस योक ने एक बिलकुल नवीन बाल दा प्रक्तावा किता। हंकार दे पत्थर दा बोज टोना असली बाल नहीं है। मैं तो अतो सारे आं तो निमरता से आत पुछदा के पहाड दी चड़ाई शुरू करन तो पहला इना पत्थरा नू मुड़े आं त है कि दो तो हो है कि दो है कि दो है तो है कि अलूड़ प्रक्ताव करती से अजुरू है